दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल raj tutorial hindi में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि electronic technician से इंटरव्यू में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों, मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूं जो अक्सर electronic technician से इंटरव्यू में पूछे जाते हैं और आपको कैसे उसका आंसर देना है सटीक तरीके से वो भी बताऊंगा। तो चलिए फिर जान लेते हैं कि electronic technician से इंटरव्यू में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों, अगर आप electronic technician हैं तो आपसे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के बारे में ज़रूर पूछा जाएगा। तो आपको क्या जवाब देना है, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट दो प्रकार के होते हैं। वो कौन-कौन से, एक्टिव कंपोनेंट्स और पैसिव कंपोनेंट्स। अगर आपको उनके नाम भी पूछे जाएं तो आपको बताना है कि एक्टिव कंपोनेंट्स में थायरिस्टर, डायोड, इंडक्टर और सेमी कंडक्टर आते हैं। वहीं पे अगर पैसिव कंपोनेंट्स की बात करें तो रजिस्टर, कैपेसिटर और ट्रांसफार्मर आते हैं। तो दोस्तों, ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन जो अक्सर electronic technician से इंटरव्यू में पूछा जाता है। तो चलिए हम अगला देखते हैं। दोस्तों, अगर आप electronic technician हैं तो आपके स्किल को टेस्ट करने के लिए ये क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। वो क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को ट्रबल शूट करने के लिए क्या टेक्निक होनी चाहिए। तो दोस्तों, आपको बताना है कि हम इसको एट स्टेप में डिवाइड कर सकते हैं। कैसे? पहला है confirm the problem in the circuit, मतलब कि सबसे पहले हम सर्किट में प्रॉब्लम को कंफर्म करेंगे कि उसमें कौन सी प्रॉब्लम है। दूसरा है कंसीडर विजुअल इंस्पेक्शन फर्स्ट, मतलब कि जो हमको पहले दिखाई दे रहा है कि ये प्रॉब्लम हो सकता है, कहीं वायर टूटा हुआ है या कहीं से डैमेज है या कोई इक्विपमेंट अलग हो गया है, तो उसको पहले देखेंगे। तीसरा है सेलेक्ट ट्रबल शूटिंग टूल्स, जो जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक टूल्स होता है उसको हम क्या करेंगे, अपने पास रखेंगे, उसको सेलेक्ट करेंगे। चौथा है power of the circuit, circuit में क्या करेंगे कि सप्लाई प्रोवाइड करेंगे। पांचवा है चेक पावर सप्लाई ब्लॉक, मतलब कि हम पावर सप्लाई ब्लॉक को चेक करेंगे। छठा है चेक दी इंडिविजुअल कंपोनेंट्स, हम सारे कंपोनेंट्स को जो जो मतलब कि सर्किट में लगे हों उनको चेक करेंगे कौन से सही हैं कौन से ख़राब है, हम ट्रबल शूटिंग टूल्स की हेल्प से। सातवां है चेक दी मेन कंट्रोलर, हम मेन कंट्रोलर को चेक करेंगे। आठवां पॉइंट है दोस्तों check the loads by meter power supply, तो मीटर पावर सप्लाई से हम क्या करेंगे, लोड्स को भी चेक करेंगे कि इसमें जो सर्किट में लोड्स है कि उसमें कोई कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ये एट स्टेप हैं जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को ट्रबल शूट करने के लिए हेल्प करती हैं। और अगर आप electronic technician हैं तो आपको इसकी जानकारी होनी ही चाहिए, मतलब आपको ऐसे ही बताना है, तो आपको एक स्किल टेस्ट भी हो जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर electronic technician इंटरव्यू में पूछा जाता है।
तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, सोल्डरिंग बिट का टेम्परेचर कितना होना चाहिए? दोस्तों अगर आप electronic technician हैं तो आपसे ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि आप बताइए कि जो आप सोल्डरिंग आयरन यूज करते हैं उसके बिट का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। तो आपको आंसर देना है 300 टू 400 डिग्री सेल्सियस, मतलब कि 300 से 400 डिग्री सेल्सियस क्या होना चाहिए कि सोल्डरिंग बिट का टेम्परेचर होना चाहिए, जो कि एक एवरेज है। और इस टेम्परेचर पर हमारा सोल्डरिंग आयरन का जो बिट होता है वो स्मूथली वर्क करता है। तो आपको आंसर देना है कि 300 से 400 डिग्री सेंटीग्रेड सोल्डरिंग बिट का टेम्परेचर होना चाहिए। चौथा इंटरव्यू क्वेश्चन है, डीसी चॉपर क्या होता है? डीसी चॉपर एसी सर्किट में यूज होने वाले ट्रांसफार्मर के समान होता है। दोस्तों जो ट्रांसफार्मर होता है वो क्या करता है, जो एसी ट्रांसफार्मर होता है वो वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन करता है। इसी तरह डीसी जो चॉपर होता है ये एक स्टैटिक स्विच होता है जिसका उपयोग एक कांस्टेंट डीसी वोल्टेज से एक वेरिएबल डीसी वोल्टेज प्राप्त करने के लिए किया जाता है। मतलब कि हमको डीसी वोल्टेज एक कांस्टेंट है, वो वेरिएबल में चाहिए। मान के चले कि 12 वोल्ट एक कांस्टेंट वैल्यू है और उसको हमको 24 वोल्ट चाहिए, तो कांस्टेंट वेरी करके चाहिए, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं कि डीसी चॉपर का यूज करते हैं। अगर हम टाइप्स ऑफ चॉपर की बात करें तो ये जैसे कि वोल्टेज को स्टेप अप और स्टेप डाउन करता है, तो ये दो प्रकार का हो सकता है, स्टेप अप चॉपर और स्टेप डाउन चॉपर। तो ये तो हो गया हमारा दोस्तों चौथा क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा इंटरव्यू क्वेश्चन है दोस्तों, करंट कंट्रोल डिवाइसेस के नाम बताइए। दोस्तों ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर इंटरव्यू में पूछा जाता है कि आप बताइए कि करंट कंट्रोल डिवाइसेस कौन-कौन सी होती हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे तीन करंट कंट्रोल डिवाइसेस के नाम बताने जा रहा हूँ। पहला है S C R, silicon control rectifier, दूसरा है G T O, gate turn off device, और तीसरा है G T R, जेन ट्रांजिस्टर। ये तीनों डिवाइसेस क्या हैं कि करंट कंट्रोल डिवाइसेस है। दोस्तों करंट कंट्रोल डिवाइसेस कौन सी होती है जिसमें एनोड, कैथोड और गेट होता है, वो मैक्सिमम क्या होती हैं कि करंट कंट्रोल डिवाइसेस होती है। आपने एस सी आर का सिंपल देखा होगा, उसमें एनोड, कैथोड और गेट होता है, तो वो क्या होता है कि करंट कंट्रोल डिवाइस होता है। इसी तरह अगर आपसे यहाँ पे क्रॉस क्वेश्चन पूछा जाए तो कि बताइए कि डायोड हमारा करंट कंट्रोल डिवाइस है कि नहीं, तो आप बोलेंगे कि डायोड करंट कंट्रोल डिवाइस नहीं है, क्योंकि वहाँ पे केवल एनोड और कैथोड होता है। तो आप बहुत ही आसानी से पहचान सकते हैं कि कौन सी करंट कंट्रोल डिवाइसेस हैं। तो दोस्तों ये हो गया हमारे आज के बहुत ही important interview question electronic technician से जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल raj tutorial hindi को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इलेक्ट्रिकल से और इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़े हुए वीडियो लेके आता रहता हूँ। और आपका कोई सवाल है या अपना कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे जाके कमेंट जरूर करिए। धन्यवाद।